हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. आज का हमारा टॉपिक है पोलर और आर्कटिक क्लाइमेट। ऑलरेडी हम 10 लेक्चर इस टॉपिक पे ले चुके हैं, हर एक वर्ल्ड क्लाइमेट टाइप को हमने डिटेल में डिस्कस किया है। तो चलिए आज अपना लेक्चर आगे बढ़ाते हैं। The moment I said Arctic climate, polar climate, of course आपको ये मैप देख के ही पता लग गया कि बिल्कुल ही जो एक्सट्रीमिटीज पे रीजन्स हैं उनकी बात हो रही है ना, जो ग्रीन रीजन्स हम यहाँ देख रहे हैं। लेकिन अगर टेक्निकलिटी की बात करें, और हमने इस पूरे सीरीज में इस डायग्राम को रेफर किया है कि 65 से 90 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में इन बोथ द हेमिस्फीयर्स आपको ये क्लाइमेट टाइप मिलेगा। रादर हमने काफी डिटेल में देखा है कि हर एक लैटिट्यूड पे जैसे जैसे आप ईस्टर्न से वेस्टर्न मार्जिन की तरफ गए क्या क्लाइमेटिक कंडीशंस रही, किस तरह से जो है चेंजेस हुए। नाउ इसी को अगर हम समझें कि इतनी एक्सट्रीमिटीज पे, इतने हाई लैटिट्यूड्स पे किस तरह की कंडीशंस होंगी, तो आपको पता है यहाँ पे टेम्परेचर जो है बहुत ही ज्यादा कम होगा। Temperature rarely exceed 0 degree Celsius. अब ऐसा क्यों है? देखिए बहुत बेसिक आपको पता होना चाहिए, मैं हमेशा इस चीज पे फोकस करती हूँ कि सन के साथ अर्थ का एंगल इस तरीके का है कि सन जो है डायरेक्टली ओवरहेड सिर्फ तीन पोजीशंस के बीच में होता है, Cancer, Tropic of Cancer, equator और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। तो इस ये जो जोन है यहाँ पे ही सन ने डायरेक्टली ओवरहेड होना है। इसके बियॉन्ड जो भी जोन्स हैं, बियॉन्ड 1 एंड बियॉन्ड 3 जितने भी जोन्स हैं वहां पे सन की रेडिएशंस जो है स्लांटिंग होती हैं, राइट। और कैटेगोरिकली हम पोलर क्लाइमेट की बात करें, यानी कि जब हम एक्सट्रीमिटीज की बात करते हैं वहां पर तो बहुत ही कम इंसुलेशन होती है। इतनी कम इंसुलेशन होने की वजह से, इतनी कम सन की हीट वहां पहुंचने की वजह से ही वहां पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा कम होता है। लेकिन अब क्योंकि इंसुलेशन बहुत ज्यादा कम है, राइट, लो सोलर इंसुलेशन है, इसकी वजह से क्या होता है, यहाँ पे हमने देखा है कि बहुत ज्यादा ठंडे रीजन्स यानी कि फॉर एग्जांपल स्नो भी पाई जाती है। अब स्नो बन गई तो एक और मैकेनिज्म पैरेलली होगा। क्या होगा? स्नो का एल्बिडो जी बहुत ज्यादा है। अब एल्बिडो क्या होता है? मान लीजिए कोई भी आपकी सरफेस है, उस पर जितनी भी इंसिडेंट सोलर रेडिएशन होगी उसका आ, कितना पार्ट जो है वो सरफेस रिफ्लेक्ट बैक कर देती है, वो उस चीज का एल्बिडो होता है। मान लीजिए अगर मेजॉरिटी जो भी इंसिडेंट सोलर रेडिएशन थी, मेजॉरिटी रेडिएशन जो है रिफ्लेक्ट बैक कर दी, तो हम कहेंगे उस चीज का एल्बिडो बहुत ज्यादा है। यदि बहुत ज्यादा रिफ्लेक्ट बैक नहीं की, एब्जॉर्ब कर दी, तो हम कहेंगे एल्बिडो बहुत ज्यादा कम है। स्नो का एल्बिडो बहुत ही ज्यादा है। तो एनीवे आप मान के चलिए कि उस जोन में बहुत ज्यादा जो है इंसुलेशन कम थी, टेम्परेचर कम था, लेकिन अब क्योंकि वहां स्नो भी है इतनी कम टेम्परेचर की वजह से जो आ भी रही है सोलर रेडिएशन उसका भी मेजॉरिटी पार्ट क्या हो जाता है, रिफ्लेक्ट बैक हो जाता है। इस वजह से बहुत ज्यादा हीट वो जोन रोक नहीं पाता, जिस वजह से वहां पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा कम होता है। ठीक है, बट यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा करंट एस्पेक्ट भी बताती हूँ। मैं हमेशा हर लेक्चर में ये बताती हूँ कि कभी-कभी हम बात करते हैं कि पोल्यूशन बहुत ज्यादा हो रहा है, उसकी वजह से जो है स्नो मेल्ट हो रही है आर्कटिक में। अब व्हाट डज दैट मीन? देखो इन जनरल जो भी स्नो के पास हीटिंग आ रही है मेजॉरिटी उसने रिफ्लेक्ट बैक करनी है, लेकिन जब भी पोल्यूशन बहुत ज्यादा होता है, जो आपके ब्लैक पार्टिकल्स, ब्लैक सूट या ब्लैक एरोसोल्स होते हैं, वो जो है जोन में आ जाते हैं। अब जब वो इस स्नो पे आते हैं, अब उनका कैरेक्टरिस्टिक बदल जाता है। अब जो है क्योंकि वो पार्टिकल्स जो है उनकी टेंडेंसी है टू एब्जॉर्ब हीट, तो अब क्या होगा, जनरली स्नो के पास जो आपके पार्टिकल, जनरली स्नो के पास जो इंसुलेशन आती है, स्नो ने कर लेनी थी रिफ्लेक्ट बैक, लेकिन अब क्योंकि स्नो पे पार्टिकल्स इकट्ठे हो जाते हैं जो ड्यू टू पोल्यूशन आ रहे हैं, इन पार्टिकल्स की टेंडेंसी है to absorb radiation. Now whatever insolation comes, उसका बहुत ज्यादा पार्ट जो है एब्जॉर्ब कर लेती है स्नो। क्यों? क्योंकि स्नो के ऊपर इन पार्टिकल्स की लेयर बन जाती है। अब स्नो क्योंकि हीटेड हो गई तो क्या होगा, स्नो कर जाएगी मेल्ट आपकी, राइट। दैट इज वाई हम कहते हैं कि पोल्यूशन की वजह से भी जो पार्टिकल्स आ रहे हैं आर्कटिक क्लाइमेट में क्या हो रहा है, बदलाव आ रहा है। ठीक है, तो यूजुअली जब आप ये टॉपिक पढ़ते हो हम सिर्फ स्टैटिक को पढ़ते हैं, पर बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप यहाँ पे करंट एस्पेक्ट भी जरूर लिखें। ठीक है जी, समझ में आया? तो वहां पे ये एक, एक एग्जाम्पल था, ये आपको जरूर लिख लीजिएगा। नाउ यहाँ पे आप देखोगे विंटर और समर दोनों एग्जिस्ट करती है ना, विंटर तो और ज्यादा सीवियर होगी, लेकिन समर्स का मतलब ये नहीं है कि सडनली 20, 40, 50 डिग्री टेम्परेचर हो गया, नो, इट जस्ट मींस कि विंटर्स में यदि बहुत ज्यादा नेगेटिव था तो अब थोड़ा कम नेगेटिव होगा, कि कंपेयर, कंपेयर कर सकते हो आप कि थोड़ा कम जो जोन होगा, थोड़ा कम जब टेम्परेचर होगा तब आप कह दोगे कि समर्स है। विंटर्स में तो एक्सट्रीमली कम टेम्परेचर होगा। सो there is a scenario कि कंपेरेबल टेम्परेचर की यहां पर बात होती है। ठीक है, अब यहां पे ना मैं आपको क्विकली एक पॉइंट बताती हूँ। कभी-कभी ना हमसे आ, कहा जाता है कि जो पोलर रीजन्स के आसपास के जोन है वहां पे कंटिन्यूस जोन ऑफ डार्कनेस है ना, सनलाइट आ ही नहीं रही। अब देखो ऐसा क्यों होता है, ठीक है। अब अगर आप इस डायग्राम को ध्यान से देखो तो कुछ एंगल पे जो है आपकी सन टिल्टेड है, सॉरी आपका अर्थ जो है टिल्टेड है। अब देखो ये जो जोन है, ये जो है इंसिडेंट, राइट, इसका जो एंगल है सन के टूवर्ड्स है। बट जब हम बात करेंगे नॉर्थ पोल की, आप देखिए नॉर्थ पोल काफी ज्यादा फार अवे है। तो अब जब फार अवे होगा नॉर्थ पोल इस समय पे, तो क्या होगा, वहां पे सन की रेडिएशंस बहुत ज्यादा कम जाएंगी। इसीलिए बहुत जो कंटिन्यूस वीक्स तक हम कहते हैं कि पोल्स के पास जो जोन्स हैं वहां पे जोन ऑफ डार्कनेस रहता है। अब इसको बदलने में, यानी कि ऐसी पोजीशन पे आने में जब आपका नॉर्थ पोल फार अवे ना हो, रादर अब साउथ पोल फार अवे हो, उसको आने में देखो कितने ज्यादा महीने लगते हैं। अब जब ऐसी सिनारियो आ जाएगी कि अब जो है नॉर्थ पोल पे आपका सन डायरेक्टली इंसिडेंट हो गया, यानी कि उस जोन में हो गया, वहां पे बहुत ज्यादा सनलाइट रहेगी, राइट। तब आप देखते हो कि कहते हैं घंटों घंटों सनलाइट ही रह रही है।
पर इस पॉइंट पे क्या होगा, अब साउथ पोल आपका फार अवे है, तो अब साउथ पोल पे क्या होगा, सन की रेज जो है कम आएंगी। तो तभी क्योंकि एंगल इस तरह का बना हुआ है कि ये इतना फार अवे है, इसको नियर वाले जोन बनने में बहुत ज्यादा समय लग जाता है। तो सिंपल सी बात है, जब ऐसा जोन होगा, जब ये रीजन फार अवे होगा सन से, इंसिडेंट रेडिएशंस मिनिमल होंगी, तब क्या होगा, वीक्स ऑफ कंटिन्यूअस डार्कनेस होगा। लेकिन जब यही जोन टुवर्ड्स द सन हो जाएगा, वहां पे क्या होगा, घंटों तक आप देखेंगे सनलाइट ही आपको नजर आएगी। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम जोन्स की बात करें तो अब हमें पता लग गया कि Northern Hemisphere में regions which are beyond Arctic Circle, वो जो है आपके Northern Hemisphere में पोलर क्लाइमेट से जुड़े हुए हैं। और Southern Hemisphere की बात करें तो जो अंटार्कटिका का पूरा कॉन्टिनेंट है वो पोलर क्लाइमेट से जुड़ा हुआ है। अब ध्यान रखना, इन जोन में भी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही प्लेन है ये सारे, इनमें भी हाईलैंड्स तो एग्जिस्ट करेंगे, ऐसे रीजन्स एग्जिस्ट करेंगे जो हायर इन ऑल्टीट्यूड है। तो जो भी हाईलैंड्स होंगे, हायर इन ऑल्टीट्यूड होंगे, आप देखोगे वहां पे तो पक्का ही Ice Caps आपको मिलेंगी। अब मैं हाईलैंड्स की बात क्यों कर रही हूं, क्योंकि हाईलैंड से आपको एक चीज पता लगती है कि जैसे जैसे टेम्परेचर घटेगा, है ना, आपको पता है नॉर्मल लैप्स रेट पढ़ा है हमने कि जितना जितना आप ऊपर जाते जाओगे टेम्परेचर घटता जाएगा। दुनिया में ऐसे भी तो रीजन्स हो सकते हैं जो चाहे इस इस लैटिट्यूड पे एग्जिस्ट ना कर रहे हो, जो चाहे उस जोन में एग्जिस्ट ना कर रहे हो जहां पे मिनिमल रेडिएशन है, राइट, जहां पे कि हायर लैटिट्यूड्स है, ये लैटिट्यूड्स। लेकिन ऐसे भी तो जोन्स एग्जिस्ट कर रहे हैं जिनका ऑल्टीट्यूड बहुत ज्यादा है, जो उनकी हाईलैंड है, ऊंचाई बहुत ज्यादा है। फॉर एग्जाम्पल हिमालयाज की बात कर लेते हैं, कितने ऊंचे हैं, जितनी ऊंचाई पे जाओगे टेम्परेचर घटेगा। तो दुनिया में apart from these particular latitude, यानी कि 65 से 90 डिग्री के बीच के लैटिट्यूड्स के अलावा भी कुछ एक्सेप्शंस हैं जहां पे इस तरह का क्लाइमेट मिलेगा। वो कहां मिलेगा, जिनमें ज्यादा ऑल्टीट्यूड होगा, यानी at the top of the highest mountains. For example Himalayas की बात कर सकते हैं, कितना ऊंचा है, आपने कई बार डायग्राम्स में भी देखा होगा, स्नो होती है उनके ऊपर। तो जहां पे भी ऐसा ऑल्टीट्यूड होगा जहां टेम्परेचर इतना कम होगा, वहां पर भी आपको ये क्लाइमेट जरूर मिल सकता है। तो इस पूरे ऑल्टीट्यूड का जो हमने भी पढ़ा कि कहां, सॉरी पूरे लैटिट्यूड का जहां पे ये क्लाइमेट टाइप मिलता है, उसके एक्सेप्शंस क्या है, top of the highest mountains. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब प्रेसिपिटेशन, अब प्रेसिपिटेशन तो देखो बहुत ज्यादा लो होगी। कैसे पता है मुझे लो होगी? पहली बात, मैंने जी प्रेशर बेल्ट्स पढ़ी हैं और हमें पता है, बड़ी सिंपल सी बात, जहां भी इंसुलेशन होगी वहां पे हमेशा क्या होता है, जहां भी इंसुलेशन होगी, यानी जहां भी हीटिंग होगी, हमने क्या पढ़ा है, चीजें एक्सपैंड करती हैं, मॉलिक्यूल्स दूर दूर होते हैं एक दूसरे से, यानी कि प्रेशर भी कम एक्सर्ट करेंगे। वहां पे हमेशा क्या होता है, लो प्रेशर होता है। और जहां भी ठंड है, मॉलिक्यूल्स पास पास है, एक दूसरे में बहुत ज्यादा प्रेशर एक्सर्ट करेंगे, तो वहां पे होगा आपका हाई प्रेशर। अब सबसे कोल्डेस्ट रीजन्स वाला जोन कौन सा है, ये वाला, यानी कि मॉलिक्यूल्स बहुत पास पास है, कौन सा प्रेशर होगा, हाई प्रेशर होगा। और आपने पढ़ा भी है, यदि आपने प्लैनेटरी विंड्स का चैप्टर पढ़ा है कि ये तो हाई प्रेशर जोन्स है, और हाई प्रेशर जोन्स में क्या होता है, बेसिक आपको पता है कि कभी भी लो प्रेशर जोन होगा तो हवा ऊपर की तरफ जाएगी, राइट, बादल बनाएगी और रेनफॉल करेगी। लेकिन जब भी हाई प्रेशर जोन होगा, हमेशा हवा हमेशा क्या करती है, डिसेंड करती है। तो डिसेंड करने वाले जोन में बहुत ज्यादा रेनफॉल होगी ही नहीं। तो इस वजह से क्योंकि ये हाई प्रेशर बेल्ट वाला जोन आता है, प्रेसिपिटेशन बहुत ज्यादा कम है। लेकिन आप देखोगे यहां पे भी कुछ कोस्टल रीजन्स भी एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो आप ऐसा देखोगे कि कहीं कहीं जो है रेनफॉल, सॉरी कहीं कहीं जो है प्रेसिपिटेशन होगी, लेकिन क्योंकि टेम्परेचर बहुत कम है तो प्रेसिपिटेशन भी स्नो की फॉर्म में होगी। और आप देखोगे कन्वेक्शनल रेनफॉल, कन्वेक्शनल रेनफॉल यानी कि ये वाला सिनेरियो कि हवा धीरे धीरे ऊपर जाती है, बादल बनते हैं, रेनफॉल होगी, ये बहुत ज्यादा वहां पे एग्जिस्ट नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि लो प्रेशर वाला जोन ही बहुत ज्यादा एग्जिस्ट नहीं कर रहा। अब लो प्रेशर वाला जोन एग्जिस्ट नहीं कर रहा, इंसुलेशन बहुत ज्यादा एग्जिस्ट नहीं कर रही, तो इवेपोरेशन भी बहुत ज्यादा नहीं होगी। अब आप कहोगे इवेपोरेशन कैसे? देखो बड़ी सिंपल सी बात है, कहीं भी अगर आपका वाटर एग्जिस्ट करता है, उसको वेपर बनने में, इवेपोरेट होने के लिए क्या चाहिए होता है, वाटर को जो है हीट की जरूरत होती है, राइट। वाटर को जब हीट मिलती है, लिक्विड को जब हीट मिलती है, वो अपना फॉर्म बदल देता है इनटू गैस, इनटू वेपर। अब ये कैसे होगा? जब वाटर को हीट मिलेगी। लेकिन हीट किससे मिलनी चाहिए? इंसुलेशन से, सन की हीट से। लेकिन यहाँ पे तो मिनिमल इंसुलेशन है, इस वजह से ये हीट बहुत ज्यादा नहीं होती और इवेपोरेशन भी बहुत ही ज्यादा कम होता है। अब बिल्कुल ही बंद क्यों नहीं कर रहे? बिकॉज इंसुलेशन हो रही है लेकिन बहुत ज्यादा कम हो रही है। अब क्योंकि इवेपोरेशन बहुत ज्यादा नहीं हो पाएगी तो बहुत ज्यादा वेपर जो है नहीं एग्जिस्ट कर पाएगा। और मॉइस्चर क्या है? मॉइस्चर एक्चुअली वेपर को ही तो कहते हैं, तो मॉइस्चर का भी बहुत ज्यादा लैक होगा, जिस वजह से अगेन यहां पे कन्वेक्शनल रेनफॉल जो है नहीं हो पाएगी। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब वेजिटेशन कैसे होगी? देखो बहुत ही एक्सट्रीम टेम्परेचर है, एडवर्स एनवायरनमेंट है, और सबसे मेन ड्राइवर जो होता है कि हीटिंग इंसुलेशन हो, उसकी तो बहुत ज्यादा डेफिशिएंसी है।
इसीलिए ऐसी वेजिटेशन होती है, लोएस्ट फॉर्म ऑफ वेजिटेशन, जो कि एक्सट्रीम कंडीशंस में एग्जिस्ट कर सकती है, एक्सट्रीम टेम्परेचर जब कम होगा, फॉर एग्जांपल मोजेस और लाइकन्स, राइट। मैं आपको दिखाती भी हूँ, कुछ इस तरह की जो है वेजिटेशन वहां पे एग्जिस्ट करती है। अगेन ड्रेनेज भी बहुत ज्यादा पुअर होती है, क्यों? क्योंकि सॉइल के अंदर भी जो रीजन्स है आप देखते हो एक्चुअली फ्रोजन होते हैं। आप देखिए कि जो इंटरनल लेयर्स भी है वो भी बहुत ज्यादा फ्रोजन होती हैं। And just to give you a bit of current affairs यहाँ पे, तो होता क्या है कि इन जोन्स में बहुत ज्यादा जो है अमोनिया इकट्ठा हो जाता है, सॉरी मीथेन जिसे आप कहते हो, बहुत ज्यादा इकट्ठा हो जाता है। तो होता क्या है कि इन रीजन्स में अंदर बहुत ज्यादा मीथेन एग्जिस्ट करता है। अब जब आपकी जो पोलर रीजन्स हैं वो मेल्ट होने लग जाएंगे तो क्या होगा, ये मीथेन जो है बाहर आ जाएगा। अब जब मीथेन बाहर आएगा तो क्या होगा, मीथेन आपकी ग्रीन हाउस गैस है जो कि क्या कॉज करेगी, ग्लोबल वार्मिंग कॉज करेगी। तो कभी भी आप जब इस पॉइंट को एक्सप्लेन करें कि आपका जो सॉइल है वो भी यहाँ पे फ्रोजन है तो आप लिखिए, लेकिन जो करंट एस्पेक्ट है वहां पे जब आपकी ग्लोबल वार्मिंग होगी, सॉइल पिघलेगी, यहाँ पे जो मीथेन कंटेंट है बाहर आएगा, जो कि एक ग्रीन हाउस गैस है वो और ज्यादा ग्लोबल वार्मिंग जो है कॉज करेंगे। ठीक है जी, चलिए अब यहाँ पे <clears throat> एक चीज आपने याद रखनी है, तो हम बहुत जेनेरिक बात करते हैं। नाउ हमने देखा कि यहाँ पे कभी ना कभी तो थोड़ी बहुत समर होगी, राइट। समर कैसे होगी? क्योंकि हमने देखा कि ऐसा जोन जरूर आएगा जब वो जो जोन है इंसिडेंट होगा टुवर्ड्स दी सन, तो समर आएगी। ऐसा नहीं कि टेम्परेचर बहुत बढ़ जाएगा, लेकिन कंपेरेबल समर जो है यहां पर जरूर आएगी। अब of course apart from that summer ऐसे भी जोन्स हैं जहां पे कोस्ट भी एग्जिस्ट कर रहा है, तो वहां पे आप देखोगे कुछ वेजिटेशन जो है अपार्ट फ्रॉम जो है बाकी वेजिटेशन जरूर मिलेंगे। रादर समर के समय तो आप देखोगे स्नो भी मेल्ट करेगी और कुछ हद तक वार्म रीजन्स भी आपको मिलेंगे। वहां पे आप देखोगे आर्कटिक फ्लावर ब्लूम्स होंगे, बेरी बेरिंग बुशेस होंगे। देखिए जो <clears throat> कुछ इस तरह के जोन्स हैं, हाँ जी, तो आप देखोगे वहां पे बेरी को उगाते हुए जो बुशेस हैं वो आपको मिलेंगे, कुछ इस तरह के आपको आर्कटिक फ्लावर ब्लूम्स मिलेंगे। तो इस समय पे जो है इस जोन को आर्कटिक प्रेरीज भी कहा जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा ब्रीफ समर्स में होता है। और जहां मैं आपके लिए कोस्ट की बात कर रही थी, कोस्टल लोलैंड्स पे, right, due to certain favourable conditions, क्योंकि कोस्ट के पास आप देखोगे बहुत एक्सट्रीम टेम्परेचर नहीं होगा, राइट, तो वहां पे क्या होगा, वहां पे आपको कब कुछ तरह की ग्रास भी मिलेगी जो कि वहां की जो रेनडियर्स हैं या वहां पे जो एनिमल्स पाए जाते हैं वो कंज्यूम भी करेंगे।
ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, अब how about the human activities? तो ह्यूमन एक्टिविटीज आप देखोगे जो तो एक्सट्रीम Ice Caps वाले रीजन है जहां तो आप ट्रैवल ही नहीं कर सकते, वहां तो बहुत मिनिमल होते हैं। ऑल्दो रिसर्च स्टेशंस जो है जरूर वहां बनने लग गए, बट यूजुअली अगर आप जनरली बात करो तो मोस्टली कोस्टल रीजन्स पे जो है कन्फाइंड होते हैं। Of course because coastal regions पे ट्रैवल करना भी आसान होता है। आजकल तो आप देखोगे कि आइस ब्रेकर्स बहुत ज्यादा आ गए हैं, आइस ब्रेक करके जो है, अ, शिप्स आर गोइंग इन, लेकिन जनरली अगर हम देखें तो कोस्ट के पास एक्टिविटीज होती हैं। यहाँ पे आप देखोगे एस्कीमोज बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, आपने बचपन में देखा भी होगा, विंटर में इग्लू में रहते हैं, समर में बड़े बड़े टेंट्स में रहते हैं। नाउ अपार्ट फ्रॉम दिस कुछ ट्राइब्स भी हैं जो यहाँ पर पाई जाती हैं, आपको सबके नाम पता होने चाहिए। But just to let you know, tribes के भी ना यहाँ पे ऑक्यूपेशंस बदले हैं, इनके कल्चर में बदलाव आया है जैसे जैसे, अ, जो है ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, या इन जनरल भी देखा जाए तो ये जोन्स बहुत ज़्यादा अनटच थे पहले, लेकिन जब ये बहुत ज़्यादा यूरोपियंस के कॉन्टैक्ट में आए तो इन ट्राइब्स ने भी अपना जो जीवन यापन का तरीका है वो बदला है, राइट। शीप इयरिंग जो है उसको कमर्शलाइज किया है, तो कहीं ना कहीं जो कल्चर है इन ट्राइब्स का with due course of time जरूर बदला है, राइट। तो कभी-कभी हमसे ना क्वेश्चन पूछता है, ज्योग्राफी कल्चरल वैल्यूज को भी अफेक्ट करता है, बिल्कुल अफेक्ट करता है, क्योंकि जब ज्योग्राफी की वजह से जो ट्रैवलिंग हुई है, जो एक इंटरमिक्सिंग ऑफ, uh, कल्चर्स हुआ है, यूरोपियंस के कांटेक्ट में जब आए हैं, तब आप देखोगे इनमें से कुछ ट्राइब्स हैं जिन्होंने कमर्शियली चीजों को करना शुरू किया है। नॉट ओनली दिस, अब आप ग्लोबल वार्मिंग की बात कर लेते हैं, उसकी वजह से भी ये ट्राइब्स जो है और बाहर की तरफ आई हैं। पहले तो ये बहुत इंटरनल जोन्स में ही रहते थे वहां पे, तो अब ये बाहर आई हैं with their, uh, interaction with the, uh, world, तो बहुत सारी कल्चरल डिफरेंसेस भी इनके आए हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने बताया कमर्शियल एक्टिविटीज भी यहाँ पर शुरू हो गई, ठीक है। चलिए अब सिग्निफिकेंस देखते हैं। तो ये जो जोन है ना, अ, बहुत बदलाव आया है जब से यहाँ पे डिस्कवरी ऑफ मिनरल्स हुआ है। आप देखेंगे अलास्का वाले जोन में गोल्ड की बात हुई है, अलास्का के ही पास आप यहाँ पे देखेंगे केनाई पेनिनसुला है, वहां पे पेट्रोलियम की बात हुई है, राइट। तो ऐसे बहुत से जोन्स हैं यहाँ पे जहाँ पे कि मिनरल्स की बात है, जिस वजह से जियोपॉलिटिकली ये जोन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है, राइट। और अंटार्कटिक में तो आप देखेंगे रिसर्च तो बहुत ही ज्यादा हो रही है। इंडिया ने रिसेंटली अंटार्कटिका जो बिल है वो भी पास किया है, राइट। पर आर्कटिक की अगर आप बात करें तो कोई स्पेसिफिक जो है, अ, एक्ट जो है इंडिया के रेफरेंस में बहुत ज़्यादा जो है उभर के नहीं आ रहा है, बट हाँ आर्कटिक फोरम वहाँ पे एग्जिस्ट करती है। लेकिन अगेन, अ, जैसे जैसे जियोपॉलिटिक्स में चेंज होते जाएंगे आप उन पॉइंट्स को ज़रूर नोट करें और उन पॉइंट्स को अपने आंसर्स में ज़रूर जो है इनकलकेट करें। यहाँ पे आप देखोगे ट्रैवलिंग के लिए वाटरवेज खुल गए हैं बहुत ज़्यादा, अ, for example ice breakers use किए जा रहे हैं, राइट। और आइस ब्रेक करके पीपल आर ट्रैवलिंग। न्यू आप देखो यहाँ पे ट्रेड रूट्स भी बनते जा रहे हैं।
राइट। तो कहीं ना कहीं जो आपका पोलर रीजन है, आर्कटिक क्लाइमेट की अगर हम बात करें, आर्कटिक जोन की बात करें, तो जियोपॉलिटिकली बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट है। तो समय ही जो है आगे बताएगा कि क्या ऐसे करंट अफेयर्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं जब भी आप इस क्लाइमेट टाइप पे कोई भी आंसर लिखें। ठीक है जी, तो I hope we have learn something new today. हर बार मैं कोशिश करती हूँ कि कुछ, अ, नया एस्पेक्ट जो है आपको बताया जाए, चीज़ों को सिंप्लीफाई करके बताया जाए। तो आई होप आप, आपको, अ, कुछ तो ऐसा आज पता लगा जो कि आपको हेल्प करे एग्जाम में अच्छे मार्क्स लेने में। Uh, that was all from my, from my end. आपको हमारे क्रैश कोर्स के बारे में पता है, कोई भी आपको डिटेल्स चाहिए आप हमारे नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। One of the most detailed courses available for UPSC prelims 2023। तो ऑल द बेस्ट दोस्तों, बाय बाय।